दोस्तों, स्वागत है आपका वीकेंड एनालिसिस में stock ऑफ द वीक जो हम चुन रहे हैं पिछले दो हफ्ते से। और आप देखेंगे जो हमारा लास्ट वीक का stock था वो था बजाज फाइनेंस, ठीक है। और उससे पीछे सिप्ला, सिप्ला में भी हमारा टारगेट वन आया और बजाज फाइनेंस भी, भी हमारा टारगेट वन ही आया। तो दोनों stock में एसएल नहीं लिया और टारगेट वन अचीव हुआ। तो तीसरे stock की बारी है बजाज फाइनेंस को पहले एक बार हम देख लेते हैं। अ, ये है बजाज फाइनेंस दोस्तों, और इसमें जो हमने एनालिसिस किया था कि भाई ये पहला टारगेट ये वाली लाइन सिक्स नाइन फाइव ज़ीरो से सिक्स नाइन सिक्स ज़ीरो, दूसरा टारगेट ये। तो रिलायंस का चार्ट एक, इसका रिलायंस कह रहा हूँ, बजाज फाइनेंस का चार्ट एक बार खोल लेते हैं। ये रहा बजाज फाइनेंस का चार्ट। तो ये सिक्स नाइन फाइव ज़ीरो यहाँ पे आप देख रहे हैं, लाइन वही है, ये हमको मिला भी मंडे ट्यूसडे दो दिन इस लाइन को छूने के लिए आया, उसके बाद ये ऊपर चला गया। तो ट्रेल एसएल इसमें हमारा जो है हिट हुआ है आ, अपना स्पॉट पे जहाँ से ट्रेड इनिशिएट किया था, मतलब यहीं पे कहीं पे आपका ट्रेलिंग एसएल हिट हो गया होगा जो पहला टारगेट अचीव करने के बाद हिट हुआ। तरीका यही है, एक एसएल दिया जाएगा और बाई का लेवल दिया जाएगा, ठीक है। टारगेट वन रहेगा, टारगेट टू रहेगा, टारगेट थ्री रहेगा, ठीक है। टारगेट वन आने पे पचास परसेंट पोजीशन को बुक करे, अपने बाई के लेवल पे एसएल को शिफ्ट करे। टारगेट थ्री आने पे सत्तर से अस्सी परसेंट पोजीशन को बुक करे, अपने एसएल को टारगेट वन पे शिफ्ट करें। टारगेट थ्री आने पे आपकी इच्छा है कंप्लीट एग्जिट लेना है, कंप्लीट एग्जिट लीजिए, कुछ छोड़ना है कुछ छोड़ दीजिए, एसएल को पर यहाँ पे खिसका लीजिए, ठीक है। इस प्रकार से इन स्टॉक्स के अंदर ट्रेड करना है। तो यहाँ पे हमको सिक्स नाइन फाइव ज़ीरो का लेवल देखने को मिला, six nine five zero, six nine six zero, ये हमने डिसाइड किया था कि ये हमारा टारगेट वन है। ये मंडे को ही हमें देखने को मिला इनफैक्ट यहाँ पे, और उसके बाद ट्रेलिंग एसएल हमारा जहाँ पे स्पॉट पे था वहाँ पे हिट हो गया। ये हमारा ट्रेड रहा stock ऑफ द वीक का, ठीक है। ये आपको यहाँ पे वीडियोस मिल जाएंगी, लास्ट के दो वीक से हमने शुरू किया है। तो तीसरा stock, stock of the week, ठीक है, वो इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। वो stock है दोस्तों CONCOR, ठीक है, C O N C O R, CONCOR का stock है। इसमें आपको ट्रेड करना है। तो इसको डिस्कस करने से पहले बता दूं मैं, ये पूरा का पूरा एनालिसिस एजुकेशनल के पर्पस से है, कोई बाय सेल रिकमेंडेशन इसमें आपको नहीं दी जा रही है, प्रोत्साहित नहीं किया जा रहा है कि आप बाई का बटन दबाइए, सेल का बटन दबाइए। मैं अपनी पर्सनल नॉलेज आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। अगर आप प्रॉफिट और लॉस लेते हो ट्रेड करने के बाद भी, ठीक है, तो मैं, मेरा चैनल कहीं से भी इस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है। तो आइए CONCOR में हमें किस प्रकार से नेक्स्ट वीक में एनालिसिस स्टडी पर्पस से कर सकते हैं, उसको देखेंगे। तो फिलहाल इसका जो प्राइस है, सीएमपी जो है, करंट मार्केट प्राइस है, वो नोट कर लीजिए, वो है सिक्स सिक्स ज़ीरो। ठीक है, वो क्या है, सिक्स सिक्स ज़ीरो। इसको बाई करना है, एसएल रहेगा five five two. Current level से ही बाई करिए, एसएल रहेगा फाइव फाइव टू। पहला टारगेट सिक्स हंड्रेड सिक्सटी सेवन से लेके सिक्स हंड्रेड सत्तर, छः सौ सड़सठ से लेके छः सौ सत्तर, सिक्स सिक्स सेवन से लेके सिक्स सेवन जीरो के बीच। दूसरा जो टारगेट रहेगा वो रहेगा सिक्स सेवन फाइव से लेके सिक्स एट ज़ीरो के बीच। तो यहाँ पे पचास परसेंट पोजीशन बुक कर लेनी है, अगर ये आता है तो एसएल आपने शिफ्ट कर लेना है सिक्स सिक्स फाइव टू की जगह सिक्स सिक्स ज़ीरो। इस सिक्स फाइव सेवन ज़ीरो से लेके सिक्स एट ज़ीरो के जोन में आता है, सत्तर परसेंट पोजीशन बुक कर लीजिए, एसएल शिफ्ट हो जाएगा फिर आपके कहाँ पर सिक्स सिक्स एट या सिक्स सिक्स सेवन जो आपको लेना है वहाँ पे कर लीजिए। छः सौ अस्सी के ऊपर आपको लेवल जो देखने को मिलेंगे वो है सिक्स डबल एट और सिक्स नाइन टू। यहाँ पे कंप्लीट एग्जिट ले लेना है तो कंप्लीट एग्जिट लीजिए, वो आपकी इच्छा है, क्योंकि मोमेंटम रहेगा अगर ये यहाँ तक पहुँचता है। बट कहने का मतलब ये है एसएल को शिफ्ट करके फिर आपको सिक्स सेवन फाइव पे लेके आ जाना है। ठीक है, कारण क्या है इसमें बाय करने का, ये आवरली चार्ट मैंने लगाया हुआ है, तो ये आप देखेंगे ये वाली लाइन हमेशा इसको रेजिस्टेंस देती थी, इस वाली लाइन को क्रॉस करके रिटेस्ट करके भी ये ऊपर की तरफ ट्रेड कर रहा है, तो मोमेंटम पकड़ना चाहिए इसको। सिक्स सिक्स सेवन, ठीक है, six seven two, six seven five से सिक्स एट ज़ीरो इसके ऊपर ही जाता हुआ दिख सकता है। छः सौ अस्सी तक तो यहाँ पे काफ़ी उम्मीद की जा रही है, मतलब मेरे द्वारा, कि हमें इसमें ऊपर के लेवल देखने को मिलेंगे। ठीक है, with S L of six five two. But S L को जिस प्रकार से मैंने बोला है उस प्रकार से आगे खिसकाते रहिए, ऑप्शन में ट्रेड लेने की चेष्टा ना कीजिएगा। विक्स बहुत लो है, दस पॉइंट पाँच, हंसी आती है विक्स को मुझे देख के जिस लेवल पे विक्स ट्रेड कर रहा है। तो कैश में बाई कीजिए, कैश में बुक कीजिए, दो तीन परसेंट ये आराम से बन रहा है अगर ये टारगेट अचीव होते हैं तो। इस प्रकार से आप इसमें ट्रेडिंग कर सकते हैं। CONCOR स्क्रिप्ट का नाम है, ठीक है। और अब बात कर लेता हूं मैं इसमें स्विंग ट्रेडिंग की भी। स्विंग ट्रेडिंग की भी अगर फ्राइडे को, ठीक है, उसके लिए थोड़ा डेली चार्ट पे चलते हैं, आप इसे लंबे टाइम तक के लिए भी होल्ड कर सकते हैं। इन एनी केस फ्राइडे को फ्राइडे को अगर ये 695 इस लेवल के ऊपर क्लोज दे देता है, मतलब जो इसकी वीकली कैंडल है, ठीक है, वीकली कैंडल अगर इस लेवल के ऊपर बनती हुई दिखती है आपको, तो आप 680 का एसएल लेके, 680 का एसएल लेके इसमें 10 से 12 दिन की होल्डिंग कर सकते हैं। फिर इसके ऊपर के टारगेट ओपन हो जाते हैं जो कि हैं 725, 750 के आसपास के। देखिए पहला तो यही है, ये आ रहा 715, ठीक है, ये 715, दूसरा आ रहा है 750। 10 से 15 दिन की होल्डिंग आपको रखनी पड़ेगी अगर आपको 695 के ऊपर फ्राइडे तक टिका रहता है। मतलब ऐसा नहीं है कि वेडनेसडे थर्सडे 695 के ऊपर क्लोजिंग देने लग जाए, ठीक है, और फिर फ्राइडे की जब बारी आए तो फिर छः सिक्स नाइन्टी फाइव के नीचे क्लोज कर दे, फिर आपको स्विंग ट्रेडिंग के लिए ये अलाउड नहीं है भाई, फिर ये क्वालिफाई नहीं करता है, चार्ट पैटर्न ऐसा नहीं रहेगा जो स्विंग ट्रेडिंग के लिए क्वालिफाई करेगा। फ्राइडे की क्लोजिंग 695 के ऊपर रहनी चाहिए। 680 का ऐसा लगा के आप 10-15 दिन या 20 दिन के लिए इसमें स्विंग ट्रेड ले सकते हैं, ठीक है। ये इस लेवल के ऊपर निकल के अच्छा खासा सस्टेन करेगा तो 750 तक की तरफ आपको ये चार्ट पैटर्न यहाँ पे बनते हुए दिख सकते हैं इस प्रकार से, ठीक है, ये आपको देखने को मिल सकता है। तो ये है दोस्तों CONCOR को हमारा तीसरा stock तीसरे हफ्ते के लिए लगातार। बाकी सक्सेस रेट दो stock का तो अच्छा है, देखते हैं एटलीस्ट पहले पाँच को तो जज करें, देन दस में से हम देखेंगे कितना हमारा ठीक ठाक जा रहा है। प्रॉफिट आप इसमें तभी घर ले जा पाएंगे जैसे मैंने समझाया है। टारगेट वन आए, पचास परसेंट बुक एंड निकल जाइए, और एसएल को कहाँ पे, जो आपका बाइंग प्राइस पे वहाँ पे लेके आना ही पड़ेगा आपको। टारगेट टू सेवेंटी परसेंट आपका जो पैसा आपने लगाया बुक, एसएल को लेके कहाँ पे, टारगेट वन पे शिफ्ट कीजिए। तीसरा आता है, वहाँ पे आपकी इच्छा है, आप बुक करना चाहते हैं, कंप्लीट एग्जिट होना चाहते हैं, हो जाइए, और राइड करना चाहते हैं पोजीशन को राइड कीजिए, बट एसएल अब आपका टारगेट टू पे आ जाना चाहिए, ठीक है, यही तरीका है। और कैश में ट्रेड करिए, अभी मामला ऐसा नहीं है कि आप फ्यूचर और ऑप्शन लेके बैठ जाएं, ठीक है। तो CONCOR है हमारा stock of the week third July to seventh of July, ठीक है दोस्तों। वीडियो पसंद आई हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.